दोस्तों लोगडाउन ने देश का बुरहाल कर दिया है। कुछ कामदंदे बंद हो गए हैं और जो अभी चालू है वो महंगाई की मार को जेल रहे हैं। जिहां दिन और रात पेट्रोल डीजल के दम बढ़ते जा रहे हैं। महंगाई रुकने का नाम नहीं ले रही है। रेट बढ़ चुके हैं। आज हम पुराने रेटों पर काम कर रहे हैं। हम चाहते हैं कि हमें भी रेट बढ़ा कर मिले। हम काफी संकट के दोर से गुजर रहे हैं। सभी ने एक राय रखी और नासिर अंसारी को अपना प्रेजिनेंट बनाया। नासिर का कहना है कि इन सब की बाते सुनी जाएगी। और जितना हो सके इस प्रोबलम को सोल किया जाएगा। एक ऐसा रेट रखा जाएगा जिससे बेकरी बंद ना हो। इसके लिए ये मिटिंग बनाएगा। लोगों को पूरी पूरी रेट में। ये एक लेवल की बात है। जी हाँ। कोई कोई इससे जादा भाव नहीं बहा सकता कोई। ये लेवल पारना है। बस उसको कंट्रोल किया जाएगा। इसलिए हमने अपने नासिर भाई को चुना है। और इंशाललह ये काम होगा। बस हमने ये जो मिटिंग बिलाई है। इसी बात के लिए बुलाई है। कि भाई आज जो रेट होगा वो सेम होगा बराबर होगा। कि इसके बाई ज्यादा उसको कंट्रोल में लाया जाएगा। जो तीन का बेच रहा है वो धाईदा बेचे रहा। भाई ज्यादा नहीं होना चाहिए। इतने ही बिटेगा। आज आज बेक्रियर में लिएकृषिवास। आज का जो एजEMA है था हमारा एक एलेक्षिन का एलेक्षिन यद्धा था। कि हम लोग आज एलेक्षिन करेंगे तो हमने अपने प्रेजेंट जो है वो नासिर हमशारी को अज शून दिया.. जगा बनावार बार दूसरा एजेंडा हमारा है भाओ का, तो वह हमने 12 पाओ पे 2 रुपया बढ़ाया है और रिटेल पे हमने कुछ बढ़ाया नहीं है, जैसा है पभलिक पो वैसा ही मिलेगा पाओ, जिए हमारा जो भीच का डिफरेंस है, होटल वालो से, ठेरी वालो से, त इसलिए पब्लिक के उपर कोई बहार आने वादा नहीं है इसके भाव से और उनको ऐसे ही मिलता रहेगा जैसे पहले भी है यह हमारा आज का पूरता था वो हमने उसको कर लिया है क्या ओसकी नहीं हुँँ है मने अमारा लीडर नया चुना है यह हमारे नासिरवाई हो के इसाब से हम यह चाते हैं कि जो बेकरी का भाव और वह बेकरी का भाव जो बड़ा है वह एक बराबर सबके लिए हो पूरानी जो शिक्वे शिकायत ने लोगों के दिल में के मैंने उस टाइम पर यह किया था और अइसा किया था और यह हुआ था वो हमको वो नहीं चाहिए आज एक भाव ताही होगा और वो पुरे बंबई का ताही होगा यह नहीं के मतलब बॉर्डर की कुछ बेक्री आए व कि खिलाफ हम लोग खड़े हुए लिए हमारा लीडर हमारे साथ में जो इस चीज की आश्वाशन देते क्या ठीक है जो जैसा भाव था वो हिसाब से रेट वह हम लोग करेंगा वह हमारे इंटर्नल मेंट तो क्या कुछ अंतर है उसमें कुछ डिफ्रेंस है लास्टेंग ज लग गए उससे हमको उससे कोई दिक्केत नहीं लेकिन आज जो भाव है आज जो बात तैय हुए वो एक तरीके से सारी चीज के लिए सेट होनी जो भाव रहेगा वो पूरी बंबई में एक ही भाव रहेगा और इससे आम जनता के ऊपर कोई फरक नहीं पड़ेगा आम जनत आज दूसे से अच्छाओं प्राव चूरियर करेंगे जो इनके प्रावब्लम से उससे जूड़े हैं और लोग किस तरीके से लोगों को जोड़े अपने साथ में आज हमारे बेकरी वाले एक दूसरे से ऐसे जूड़े हैं बहुत सालों से जूड़े हुए तो इनको बोल कि दूरेंगे डूर उन्हीतर चलना कंदमाइल गड़रे कि सर्फके मुदें के क्या पुछ आपका एक मतलब बिस्टिशन था क्या डिसक्सिंग आपको कि अभी बीज में एक्सपोर्ट चालू था कि उसके काफी रेट गवर्मेंट नहीं बढ़ा दिया था या एक्सपोर्ट हो रहा था उसके वजह से पढ़ रहा था और यह बेकरी वाले जो है यह पर डे कोई रेट नहीं बढ़ा रहे हैं इनका साल का साल कोई रेट चलता रहता है तो जो इनका रेट है मालनों दस रुपिय का रेट है अब यह मैदा अगर पंद्रह सो का भी विचारे खरीद रहे हैं तो भी यह दसी रुपिय में बेश रहे हैं तो इनका तो लोस हो रहा ना तो उसके लिए ये मीटिंग रखे हैं कि मैदे का जब भी रेट बढ़ जाता है आज ही बढ़ा चलना है गवर्वर्मेंट हर साल MSP बढ़ाती है लेकिन ये बेकरी वालों का कहना है कि हमने 2017 से पाव में रेट नहीं बढ़ाया है तो ये जरूरी था इनके लिए बढ़ाना कि अगर उसके हिसाब से हम देखा जाएं पर इयर्स सव रुपिया पर कुंटल गवर्मेंट MSP बढ़ाती है तो इनको कुछ ना कुछ ना कुछ नो रेट बढ़ाना ही चाहिए था जिस तरीके से एक बात करी जाए कि मुंबई में ऐसा कहा जाता है कि पाव से कही ऐसे लोग है जो अपना घर चलाते हैं या अपना फेट भरते तो ऐसे लोगों को भी आप लोग उनके पारे में इसमें सोच कर चलते हैं उसके लिए उनके जो जो एक्छुल गरीब तबके क में यह हमारा इंटर्णल मैतर आई के साथ मोह पूलिक को समय वी वह पॉइटी भी देगे पॉंते लिए कॉंते लिए एक नियुक्तर आपकोस पूलिये कुली जो एक पहले इनका हो जाने जी चुल पर आफकों पती बात थर तींजन को है तीन ना आपकोस आजए इसग फा लोगों ने रेट बढ़ाने की बाट जाता है, यह हमारा internal matter है, जैसे दो रुपय का पाउ बिक्राथा बेगरी को पर तो दो ही रुपय का बिक्राथा बेगरी को, वो हाँ उसको आडाय रुपया नहीं आदा, या कहीं बडाथा बिक्राथा वो तीन नहीं है घा, कि कि गया दो को नत्रीं से के घ admdMA को आपको अबितों पाफ्लिक ने चुन आ है वह जिम्मेदारी पूरी करने के लिए में इन्शालला में वह जिम्मेदारी को पूरी करूआ और हर साल कुछ ना कुछ नहीं नहीं प्रॉब्लम साते रहती है हमारे बेख्वेवालों से कोई सुनने वाला सुन्वाइकरने वाला नहीं है तो इन लोग ने मुझे इस चीज के लिए चुना मैं इनका बहुत शुक्र रगा हूं हमारा कोई रहबर नहीं है तो इन्हेंने प्रॉब्लम से मोदल मैं कि अपशने में आपने टीम किये लिए बबनाई है पूस्ची सबस्षपने लेवल पर काम करें हर बेकरी में जाएंगे उनकी सवस्याइच चुनेंगी पाफिम अधनितुरवर नहीं पर दो हुए वापने वक्त है हैं ये कि प्रफ से महंगा ई है दूसकी तर्स देशन को रोना था वेकरी बंद हो गई है वह सारे लेवर नी मिल लिए है आठेज दाल सावक चार्शी दे डबल हो गई है तो जबाए है इस्टाइम आपको भड़ाया है इन्होंने है कित्रा मुष्किल है दो ये तो मुष्किलों में ही जीते आ रहे हैं इन् बेकरी में जा जा करें कि और चीज का समस्याद हम और तीम चाहिए तो बहुत अच्छी तरीका चाहिए बढ़े हैं अगर बात करें यह बीच में टेल की एपने के पट्रों लीजन सब बढ़ा है हर चीज का रेट बढ़ा है कितना डिफरेंस आया है इसमें आपकी बाद से बस यह समझ लो कि अगर हम अभी रेट ने बढ़ाएंगे तो हम बंद दरने के उस पर आ जाएंगे इतना रेट बढ़ गया है मुंबई जो है बेकरी का सब्से बड़ा आट्डा है सबसे बड़ी बिज्निस है जाय दी इंदुस्तान में कोई सिझे गवाए तो सबसे जाद बेकरी मुंबई में जालेंगे वल्कुल बात हो चाहेगा शाय कुन हम बोडर लाइन पर खड़े हैं हम इक्तम बोर्टर लाइन जैसे कि पॉलोसर का मुद्धा दिल्ली जैसे सहर में पॉलोसर को करके सब बेकरी बंद करती है वो उसके लिए भी सरकार काफी प्रिसान करती है उसके मामने क्या करने चाहेगे कि अगर पॉलोशन का तो बहुत सारी चेंजेज आ रहे हैं पहले लगकर से बनते हैं अभी जालने वाला रहबर नहीं है बस यह प्रॉब्लम है अब इन्होंने मुझे चुना है मैं इन्शालला इन लोगों के काम है आप चाहते क्या है एक बड़ा सुवाले मैं चाहता हूँ कि बेकरी वाले परेशान नहीं हो हर साल इनका भाव बढ़े जब मैदे का भाव बढ़े घी दिल का भावड है तो इनका भावड है यह चाहता हूं यह खुश रहे हैं अभी कहां कासे लोग आए हैं हमारे पास घंडुक्स आये हैं धारा से आये हैं पूरे पूरे पूंपे से सब जगस है कि कुछ लोग अभी चिल्ला लेते कि तो रेट की बात है रेट एक जैसा से वाद आमाहती सब कहचे एक साफ सक्तों में गुणा कितनी कीमत है बढ़के कितरा हुजाजीए पाव की कीमत ऐसी एक वड़ा नहीं चले अगर पाव नहीं चले हैं कर पाव की तो इतनी कीमत है पूझ में मुंबई रोकल ड्रेन और वड़ा पाव भषा है वड़ा बिना जब हमारे पर पावंदी लगाएगी, जब वो हमें कुछ देगी, गौर्मेंट हमको दे नहीं रही कुछ, जो हम तो ओपन मार्केट से ले रहें, तो वो हमको बोलती है, जैसे आपको समझता है, आपको जहां परवड़ता है, वहां आप बेचे हैं, तो हमने जो अब रेट किया है, इस से आम पबलिक का रेट बढ़ने वाला नहीं, मैं आपको यह बताना चाहता हूँ, कि हमने इस तरह का रेट किया है, कि आम लोगों को अगर दो रुपए का पावं गिल रहा था, वो दो ही रुपए का मिलेगा, कही अलायों का, हमारा रेट जो है ना गिराग और हमारे दर्म्यान का रेट बढा, रिटेल कारेट हमने नहीं बढ़ा, तो इसलिए पबलिक को कोई तकलीव इससे होने वाली नहीं, रही सरकार की बात, सरकार तो हमारे साथ है, सरकार से जो हम लोग चाहते हैं, वो मिल जए आगा, वो तो बोलते है सरकार हमारे उपर कोई प्रावद नी डाल को सरकार अब लाइब जा रहे हैं और क्या कहना चाहेंगे आप यही कहना चाहूंगा कि जैसे हम लोग आज जुड़े हैं हम हर महीने दो महीने में मिटिंग लेते रहें और बेकरी वालों को एक तरेंगे इनकी सारी प्रॉब्लम की प्रॉब्लम के लिए खड़ा दो जब यह मुझे आवाज देंगे मैं इनके लिए खड़ा दो आपके पीछे वाले जो आगे बैटेंगे अभी आप करेंगे हैं यह कहना चाहरा हो कि हमारे ज्वाव बढ़ने ही मुझे से आम लोगों को इससे कोई प्रॉब्लम नहीं होई कि यह लेके बादेंगे लेकिन यह भाव बढ़ाया लिए तो हमने जो भाव बढ़ाया है हमें यह इनको नहीं बढ़ाइद और इससे जो आम जनता है भार की जो पब्लीक है उसको तो और benefit मिलेगा उनको तो यह है कि हम quality भी बढ़ाएंगे और quantity भी बढ़ाएंगे तो इसके लिए आमजनता को कोई से परिशानी और कोई तकलिफ नहीं है यह जो मामला हुए हमारे अंदूर नहीं है जैसे bakery और bakery के भीचे जो सेलर है और जो हम वेपार ही है तो इससे आमजनता को ऊत्य। आम जनता लिए बढ़ाएंगे प्रवारी मिटिंग हुई है और जो कुछ प्रवलाम होगे इंशालला हमारे ना सिर्फ आगे इस बात को रखेंगे इसका स्वलूशन निकालेंगे सवाल कुछ सवाल जा प्रवारी मिटिंग है हमारी जो हमारी पहले जो कमेटी थी तो हमारे जो पहले सदर थे तो उनकी थोड़ा उमर असी साल के करीब हो गई तो अब हमारे जो बेकरी में परशानिया हैं तो वहां तक पहुच नहीं पा रहे थे तो इसलिए उन्होंने भी कहा कि यंग जनरेशन जो काम करें इसमें तो हम लोग जो है नासीर भाई को जो इनको मनाया हम लोग ने नासीर भाई ने जिम्मेदारी लिए कि जो हमारा बेकरी का जो वैसा है पुरी पंबे का तो हम लोग सभी परेशान थे क्योंकि हम लोग ने इससे पहले भाव बढ़ाया था तो इसलिए हम लोग नभी नए कमेटी अपना जो सदर हम लोग ने नासीर भाई को सुना है तो इन्होंने अपनी जिम्मेदारी लिए कि मैं बेकरी बेकरी सब जाकर के चेक भी करूंगा और जो भी बेकरी वालों की दिक्कत और जो भी परेशानी रहेगी उसको वह दूर करेंगे और उसमें इन्होंने जुआ अपनी टीम बनाई है तो हर इलाके में जाकरके इनकी सब बेकरी वालों की परेशानी है सुनी जाएगी और भाव भी जो बढ़ाया जागा हम लोग चल रहा है जो भाड़े के बेकरी वाले हो कर्जे में करsti में पीष Channel चला जा रहा है मेयदावाले का पैसा शटाता चला जा रहा जा रहा है मां लोग पर काफी कर्ज कर्जे कार्जे में हर सकीराई जिस्स इंद्री कि आगा है तो उस निगकरी यौना reasonable अजरा था architect Co सब्सक्राइब लेने का काम करेंगे आज बांबे बेकर आशोशेशियन के तरफ से सारे बेकरी वालों को बुलाया गया था उसमें जो एजेंडा था कि नया चुनाओ दूसरा एजेंडा था कि काफी दिनों से बेकरी वालों को रा मटेरियल की बढ़ जाने की वज़ा से घी, मैदा, तेल, सक्कार, डीजाल, गैस, वगयरा वगयरा, कीश्ट लगने वाली, सारी चीज बढ़ जाने की वज़ा से बेकरी वाले बहुत परिशान थे, कि हम नुकसा हमारा जो हो रहा है, इसे की भरपाई, कैसे की जाए, एक तो ये चर्चा करना था, दूसरा पहला चर्चा करना था, कि हमारा एजेंडा है, कि हम प्रेसिडेंट चुन लेए अपना, कोई हमारा रहवर मिल जाए, कोई हमारा अगुवा कार मिल जाए, तो सारे वेकरी वाले मैंने चॉइस किया कि नासीर अंसारी हमारी राइवरी करें हमारी सदर बने प्रिसिडेंट बने कुछ मैंने जी कमिटी के लोग कुछ पहुंच नहीं पाए किसी कारण वस तो जब भी दुबारा बात होगी हम लोग उनसे बात करेंगे कि सारे बेकरी वाले इतिफाक रख रह या गया है कि हमारी जो पाव हैं अमीर और गरीब सारे खाने वाले यह बहुत महंगा न बिखे इसके लिए बुलाय गया है खास तावर से खास तावर से यह सिर्फ यह ही है कि अमीर जाल फीर का जो पाव है हर चीज में जोज नान बेडी दोनों में एक उज़ lav महंगा न लोग एक एक पाओ की बीस बीस रुपिया कीमत लेते हैं बीस बीस रुपिया हमारे बेकरी सो उसकी कीमत अठारा रुपिया रखी गई है अठारा रुपिया बारा पाओ का अठारा रुपिया और छे पेड़ा के लादीर दस रुपिया और उसका वजन पर डिपेंट है कि व उसको भी नारमा लखा गया है तो पहतárias हमारे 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 हैं ऻूरे हमारे कि शूरिए होलाइन नर्जित चालू है डालरे करें थे कि बाषं चुरर हो जाते हैं त्वक्राइब हमारा रिटेल होलसेल दो हुं हैं मार्कें हमारे रीटेल क्या भाऊ है हमारा होल सेल क्या भाऊ है दोनों को हम लोग उन्हें किस तरह से बढ़ने ना दिया जाए बहुत जादा बढ़ ना जाए कि जो लोग कि महगाई के दौर हमें यह पावि महांगा मिल निए लगे इस लिए मिट्ञींग बुलाई एक कि बहुत ज्यादा महेंगा पाओं नहीं होना चाहिए बेकरी के प्रोटेक्ट बहुत ज्यादा महेंगा नहीं होना चाहिए क्योंकि बहुत से लोग इस लाइन में लगे हुए हैं कि जो की बहुत ज्यादा बेचने के कोसिस करते हैं ऐसा नहीं होना चाहिए हम लोग इसलिए मिटिंग उलाया है नहीं सदर हम चुनना चाहते हैं सदर वे चुन लिया गया है एक कमेटी बनाई जाएगी उस में सब ताम होगा यह और तो डोर के लिए नहीं है बाकि हमारा जो मीठा माल है जो तोस्ट है बटर वो ऑन्लाइन डोर टोडोर हो रहा है बाकि पाव के लिए भी वह चीज होनी है तो उसके लिए हम सोच रहे हैं दो टू दो जा रहा है लेकिन ऑनलाइं में जा रहा है लिए जाने का वज़ा यह है कि उसको हम जादा बासी नहीं खा सकते हैं यही वज़ादा ओलाइन वाज़ा तो गरब चाहिए लोगों कैसा है न कि मार्केट में जो हमारी चीज जारी हो ज्यादा ओवर वैल्यू पे नहीं जाए कंट्रोल करके हिसाब से जैसा कि चल रहा है उस हिसाब से कंट्रोल किया जाएगा जो हमारा मिटिंग का अजेंडा था सबसे पहले अगर आप देखेंगे तो एलेक्शन हुआ था हमारा प् पूश्ट पे थे पर वो कॉल रिसीव नहीं कर पाते थे आदे से ज्यादा टाइम वो एब्रॉड रहते थे ऐसे आदमी से हमारा काम नहीं हो पा रहा था यह तकलिफ की होजे से हमने बहुत साल निकाल दिये बहुत तकलिफ जे लिए आज के टाइम में देखें तो हर चलना चाहते हैं और यह चीज में हमारी मदद करने के लिए अखिले इंसाने जो खड़े हुए बाकी इतने टाइम से कोई तैयार नहीं हुआ था कोई खड़े हुने को तयार नहीं था कोई स्टैंड लेने को तयार नहीं था तो आज हमने अपना प्रेसिदेंट चुना है वो अपनी कमीटी बनाएंगे, हर बेकरियोलों से बुनाएंगे, बात करेंगे, सबसे एक राय पे लाखे, एक फ्लेटफॉम पे लाखे काम कराएंगे इंशानु अच्छा यह कुछ चीजे हमारे जो भाव को लेके कुछ थोड़ी बहुत 19-20 हो रही है, वो इन लोगों से हम बैटल के उसका सॉल्त सॉछ शॉलुसे निकालेगे, क्या अच्छा सॉलुसे कुछ निकालेगे इसका हम सॉलुसे निकालेगे बैट, किसी को नाराज या नर्वस नियकरेगे कि यहादा नहीं है हो थोड़ों है हमारे गुपाली है अब इसको बैठ के इंशालों कि लिए था कि मार्केट में जो रेड़ जारा थे कम करने के कर दो